नमस्कार प्यारे मित्रों, GSHUMOUR में आपका स्वागत है। आशा करता हूँ आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे। और जैसा आप लोग जानते हैं, GSHUMOUR पर आपके लिए जनरल स्टडीज़ के जो सब्जेक्ट्स हैं, इनकी जो रैपिड रिवीजन सीरीज़ है, इसको भी शुरू कर दिया गया है। तो पहले सबसे पहले हम इस सीरीज़ में अपना कवर करने वाले हैं अपने पहले सब्जेक्ट को, यानी कि जो सब्जेक्ट हमारा आपको पता ही है, आपने पहला वीडियो देखा होगा तो पॉलिटी को हमने वहाँ पर शुरू करा है। पॉलिटी को अगर आपने वहाँ पर देखा होगा तो पहला चैप्टर हमारा जो हिस्ट्रिकल बैकग्राउंड है, ऐतिहासिक पृष्ठभूमि है, उसको हमने वहाँ पर पढ़ा है। तो आपको पता है कि एक लक्ष्मीकांत के द्वारा जो 700-800 पेज की एक बहुत बल्कि बुक है, उस बहुत बल्कि बुक को हम यहाँ पर सिनॉप्सिस, शॉर्ट नोट्स या फिर आप इसे जो चाहें वो बोल सकते हैं, समरी बोल सकते हैं, उसी के द्वारा जो मेन इसका सोर्स रहने वाला है वही रहेगा। ऑल्दो जो कुछ इंपॉर्टेंट अलग से जो कुछ फैक्ट हैं, कुछ पॉइंट हैं, जो क्लास नोट्स रहेंगे हमारे, उनसे भी इनको इंक्लूड करा गया है। तो बेसिकली जो प्राइमरी सोर्सेज का होने वाला है वो एम लक्ष्मीकांत जो कि पॉलिटी की बुक है वहाँ से रहने वाला है। तो आपको पता है रिवीजन में बहुत टाइम लगता है जब हम लक्ष्मीकांत को पढ़ रहे होते हैं, लेकिन ये जो नोट्स हैं ऑलमोस्ट जैसे अगर इस चैप्टर की हम बात करें तो हमारा ये जो संविधान का निर्माण है, making of the Indian constitution, ये हमारा टॉपिक है। तो इस टॉपिक को हम मात्र कुछ ही मिनट में, ऑलमोस्ट तीस से बीस मिनट, तीस से पैंतीस मिनट में पूरा कंप्लीट करेंगे। आधे पेज में इसके सारे शॉर्ट नोट्स आ गए हैं। तो अभी हम इनको बहुत डिटेल में पढ़ेंगे, आगे सारी चीज़ों को देखेंगे। यानी कि चीज़ें आपके सामने स्क्रीन पर है, मैं बोल के बताऊंगा, आपको समझाऊंगा, हर एक पॉइंट को समझाऊंगा। और ध्यान रखना है शॉर्ट नोट से इतने इंपॉर्टेंट है कि हर एक शब्द से क्वेश्चन बन सकते हैं। तो अब चाहे फिर आप यूपीएससी एग्जाम में बैठ रहे हैं, आपको स्टेट पीसीएस एग्जाम दे रहे हैं, आप आरओ यानी कि कोई भी एग्जाम जहां पर आपके सिलेबस में पॉलिटी है और उसके लिए आपको लक्ष्मीकांत पढ़ने की जरूरत होती है, तो वहां पर ये जो वीडियोज हैं आपके लिए, ये जो सीरीज है आपके लिए बहुत हेल्पफुल होने वाली है। ये जो नोट्स हैं, आप थोड़ा सा एक दो टेस्ट, मतलब एक दो जो लेक्चर है इसको देखेंगे, ये जो नोट्स देखेंगे, इनकी इंपॉर्टेंस आपको खुद समझ में आ जाएगी। तो जो सिनॉप्सिस होते हैं उनकी इंपॉर्टेंस बताने की किसी को जरूरत नहीं है। टॉपर्स की स्ट्रेटेजीज में भी आपने देखा होगा कि बार बार उनके द्वारा जो है ये जो शॉर्ट नोट्स या फिर सिनॉप्सिस होते हैं वो बोला जाता है। इवन आप कोई भी कितना भी बड़ा कोचिंग इंस्टीट्यूट क्यों ना ज्वाइन कर लें, वो लोग खुद बोलते हैं डे वन से कि भाई आपको सिनॉप्सिस बनाने, लेकिन द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग ये है कि बनाता कौन है, कोई नहीं बनाता। मैंने लेट टाइम में बनाए हैं, स्टार्टिंग में कोई नहीं बनाता, लेकिन जब वहाँ दो चार अटेम्प्ट वेस्ट हो जाते हैं उसके बाद सबको याद आती है कि नहीं सच में हमें ये बनाने चाहिए थे, इसकी इंपॉर्टेंस बहुत ज़्यादा थी। उसके बाद बहुत सारा टाइम निकल जाता है, तब हम इनको बनाते हैं। तो इसी चीज़ को हमने ध्यान में रखते हुए आपके लिए जो बहुत बल्कि बुक हमारी एम लक्ष्मीकांत है न्यू एडिशन, उस बुक के सारे शॉर्ट नोट्स आपको यहाँ पर एडिशनल वे में मिल जाएंगे। इसके बाद पॉलिटी के बाद हम इकोनॉमी को शुरू करेंगे और पूरी इकोनॉमी को आपको वहां पर एक एक पॉइंट मैंने खुद बनाया, अपने हाथों से मेरे बनाए गए नोट्स, इसमें किसी को कुछ भी क्रेडिट देने की जरूरत नहीं है। सारी चीजें मैंने खुद बनाई है और खुद क्योंकि मैं भी इनमें से पढ़ता आया हूँ, मैं भी पढ़ता हूँ, तो मैं भी सोचा कि आपके लिए भी इन सारी चीज़ों को प्रोवाइड कराऊँ, सो that ये आपके लिए बहुत हेल्पफुल हो। हाँ, अगर पॉसिबल होगा तो ये जो सारे नोट्स हैं, इनकी जो पीडीएफ है जो आज हम पढ़ेंगे डे वाइज बेसिस पर आपको ये टेलीग्राम ग्रुप में हम आपको सेंड करते रहेंगे। टेलीग्राम की जो लिंक है वो आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, आप जाके वहां पर ज्वाइन कर सकते हैं। बहुत सारे इनिशिएटिव हैं GSHUMOUR के द्वारा चलाए जाते हैं।
बहुत सारे टेस्ट और भी बहुत कुछ आने वाला है आपके लिए, तो इसलिए ज्वाइन करें, थोड़ा सा सपोर्ट दिखाएं, सब्सक्राइब करें और आगे बढ़ें। चलिए आज के हम लेक्चर में हमने देखा, पहले जो लेक्चर आया था हमारा उसमें हमने बात करी थी कि उसमें हमने पढ़ा था हमारा जो हिस्ट्रिकल बैकग्राउंड था, यानी जितने हमारे एक्ट वगैरह थे सत्रह सौ तिहत्तर का रेगुलेटिंग एक्ट से उन्नीस सौ सैंतालीस तक, जब तक देश हमारा आज़ाद होता है। अब हम देखेंगे हमारे देश का जो संविधान निर्माण होता है इसके बारे में हम देखेंगे एक क्रोनोलॉजिकल वे में कि भाई किस तरह से कहाँ से मांग उठती है, कैसे हमारा संविधान बनता है, कैसे क्रोनोलॉजी चलती है, कैसे क्या-क्या डिमांड्स आती हैं हमारे जो आज़ादी की लड़ाई में लड़ने वाले लोग थे उनके द्वारा, हमारे कांग्रेस के द्वारा कैसे कैसे सारी चीज़ें उनके द्वारा होती हैं और किस किस तरीके से हमारे क्वेश्चन बनते हैं। एक इंपॉर्टेंट चीज़ ज़रूर है, मैं आपको यहाँ पर ये बोलना चाहूँ, चाहूँगा कि ये पॉइंट्स, ये जो नोट्स हैं, ये जो क्विक सीरीज है, ये जो सिनॉप्सिस है, आप इनको जब ज़्यादा बेटर वे में कनेक्ट कर पाएंगे अगर आपने कहीं से भी एक से या दो बार आपने कहीं से भी पॉलिटी को पढ़ा हुआ है। अगर आपने पहले से पॉलिटी को पढ़ा है तो ट्रस्ट में आप बहुत जल्दी इन सारी चीज़ों को रिकॉल कर पाएंगे, बहुत जल्दी रिवाइज कर पाएंगे। हाँ, अगर आप फर्स्ट टाइम देख रहे हैं तो आपको थोड़ी मुसीबत हो सकती है, क्योंकि लक्ष्मीकांत का जो स्टैंडर्ड है एक अपने आप में नेक्स्ट लेवल है, उसको समझना इतना आसान नहीं होता, इसीलिए वो दस पंद्रह बीस बार नहीं पढ़नी होती, इसीलिए बार बार रिवाइज करनी होती है। तो उसके लिए ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पर अवेलेबल कराई जा रही हैं। संविधान के निर्माण की हम बात करेंगे तो सबसे पहले स्टार्टिंग हम देखते हैं नाइनटीन थर्टी फोर का टाइम आता है हमारा। हम नाइनटीन थर्टी फोर के टाइम पे देखेंगे कि हमारा एक व्यक्तिगत स्तर पर हम यहाँ पर देख रहे होंगे कि व्यक्तिगत पर्सनल लेवल पर डिमांड करी जाती है संविधान के निर्माण की। और सबसे पहले जो हम samvidhan sabha के, यानी कि samvidhan sabha कौन होता है, samvidhan sabha के बारे में हम बात करेंगे तो samvidhan sabha बेसिकली ऐसे लोगों का ग्रुप था, ऐसा समूह था जिन लोगों के द्वारा हमारे देश का संविधान बनाया जाना था। अब इन्हीं लोगों को कैसे ये जो samvidhan sabha है इसका निर्माण कैसे करना है, क्या करना है, वो सारी चीजें हम यहाँ पर पढ़ रहे हैं। तो samvidhan sabha के जब व्यक्तिगत स्तर पर हम पर्सनल लेवल पर बात करेंगे तो सबसे पहले इसके गठन की बात हमें देखने को मिलेगी एम एन रॉय जी के द्वारा। यानी कि एग्जाम में हमारे में सबसे पहले ये क्वेश्चन आता है, ये क्वेश्चन पता नहीं कितनी बार पूछा जा चुका है कि सबसे पहले samvidhan sabha के गठन की मांग किस व्यक्ति के द्वारा करी गई थी। ठीक है, ठीक है, तो ध्यान रखना है आपको, ये एम एन रॉय जी हो जाते हैं नाइनटीन थर्टी फोर में। एक साल बाद हम चलते हैं, एक साल बाद हम देखेंगे नाइनटीन थर्टी फाइव का टाइम आता है और कांग्रेस के द्वारा samvidhan sabha के गठन की मांग करी। देखो नाइनटीन थर्टी फोर में तो एक व्यक्ति के स्तर पर मांग करी जा रही थी, एम एन रॉय साहब के द्वारा, इनके द्वारा बोला जा रहा था कि भाई एक samvidhan sabha होनी चाहिए, हमारे देश का जो संविधान बनाए। लेकिन अब ये मांग एक साल बाद एक सामूहिक या फिर एक औपचारिक या फिर एक संगठनात्मक स्तर पर जाके ये डिमांड करी जाने लगी नाइनटीन थर्टी फाइव में। उसके बाद तीन साल बाद हम देखते हैं नाइनटीन थर्टी एट में बोस साहब के द्वारा, सुभाष चंद्र बोस जी के द्वारा हम देखते हैं नाइनटीन थर्टी नाइन में जो त्रिपुरी संकट आता है, अपने हिस्ट्री में पढ़े होंगी सारी चीज़ें। तो नाइनटीन थर्टी एट में जब देखेंगे इनके टाइम पर ये जो कांग्रेस की ओर से नेहरू द्वारा गठन की इसकी घोषणा करी गई थी, ये जो samvidhan sabha के गठन की घोषणा जो मांगी गई थी, इसकी बोला गया था कि भाई हमें अपने जो है संविधान बनाने के लिए हमारी samvidhan sabha होनी चाहिए। तो नाइनटीन थर्टी एट में ये जो है औपचारिक रूप से नेहरू जी के द्वारा कांग्रेस की ओर से ये जो मांग करी जाती है। और नाइनटीन फोर्टी में यानी कि अगले दो साल में ही ये नाइनटीन फोर्टी में जो अगस्त प्रस्ताव आता है, ये अगस्त प्रस्ताव के जो रूप में इसको एक्सेप्ट कर लिया जाता है। तो अगस्त प्रस्ताव को आप जानते हैं कि गवर्नमेंट के द्वारा जब उस टाइम पर सेकंड वर्ल्ड वार चल रहा होता है उस संबंध में, और हमारे यहाँ संविधान की जो व्याख्या है, मतलब जो संविधान की स्थिति को जानने के लिए कि भाई हम कितने आ, मतलब तैयार हैं संविधान के लिए, इन सारी चीज़ों को देखने के लिए अगस्त प्रस्ताव हमें नाइनटीन फोर्टीज़ में लाने को देखने को मिलता है। तो नाइनटीन फोर्टीज़ के टाइम पर ही इसको एक्सेप्ट कर लिया जाता है इस मांग को कि हमारे देश में संविधान बनाने के लिए एक samvidhan sabha की जो है जरूरत देखने को मिल जाती है, ठीक है। मैंने आपको बताया samvidhan sabha एक ग्रुप ऑफ पीपल था जिनको संविधान बनाने का काम करना था। अब ये samvidhan sabha के बारे में हम यहाँ पर देख लेते हैं, इसका स्ट्रक्चर कैसा था। तो देखो दो चीजों को आपको ध्यान रखना है, पहले आपको मेंटली प्रिपेयर रखना है, थोड़ा सा फोकस के साथ चलेंगे क्योंकि हम क्विक रिवीजन कर रहे हैं, थोड़ा फास्ट चल रहे हैं, तो आपको भी थोड़ा सा यहाँ पर स्पीड मेंटेन करनी होगी, ठीक है। तो देखो अगर हम यहाँ पर बात करेंगे तो ये जो हम स्टार्टिंग में बात कर रहे हैं samvidhan sabha के स्ट्रक्चर की, तो आप जानते हैं कि स्टार्टिंग में तो हमारी ऐसा तो कुछ पहले पता नहीं था कि हाँ ऑल तो ये मांग करते आ रहे थे, लेकिन हमारे नेताओं को ये भरोसा था नहीं कि पाकिस्तान हमें अलग करना पड़ जाएगा, विभाजन करना पड़ेगा देश में। तो अभी यहाँ पर हम जो samvidhan sabha की बात करेंगे तो ये यहाँ पर भारत और पाकिस्तान जब हम मिक्स ही थे, एक साथ ही थे, तभी ये सीटों का बंटवारा। ऑल्दो जब मुस्लिम लीग अलग हो जाएगा हमसे, भारत से जब मुस्लिम अलग हो जाएगा, जो जो सॉरी जो पाकिस्तान है ये अलग हो जाएगा, तो उसके बाद हम सीटों का बंटवारा फिर से देखेंगे। लेकिन स्टार्टिंग में क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन भी बनते हैं तो इसलिए हमें अच्छे से पढ़ना पड़ेगा। स्टार्टिंग में हम देखते हैं samvidhan sabha में जो टोटल सीट्स का नंबर था 389 होना था, ठीक है। और इन 389 में हम बात करेंगे तो दो सौ छियानवे सीटें जो हैं वो प्रांतों की यानी कि राज्यों की होने वाली थी, और तिरानवे सीटें इसमें से जो देशी रियासतें होने वाली थी उनकी होने वाली थी। अब भाई ये तीन सौ नवासी हमने ये सीटों की तो बात कर ली, लेकिन हमने इनका निर्धारण कैसे करा कि तीन सौ नवासी क्यों होनी चाहिए? तो ये निर्धारण करा गया था कि हम अपनी पॉपुलेशन के अनुपात में सीटें हम देखने को मिलेंगी, यानी कि मान लीजिए जिस भी जगह की जनसंख्या 10 लाख है तो वहां 10 लाख के ऊपर एक सीट होनी चाहिए, ठीक है। तो इस तरह से इसका जो बंटवारा यहाँ पर सीटों का वितरण देखने को मिलता है। तो कई बार एग्जाम में यही स्टेटमेंट में पूछ लिया जाता है या फिर चार ऑप्शन में डाल के पूछ लिया जाता है, 5 लाख, 10 लाख, 15 लाख, इनमें से तो जो samvidhan sabha में स्टार्टिंग में जो सीटों सीटों का वितरण था वो कितनी जनसंख्या पर करा गया था, तो ध्यान रखना आपको 10 लाख इक्वल टू एक सीट, ठीक है, इस पर करना था। अब इसका इलेक्शन कैसे होता है, तो ध्यान रखना इलेक्शन के बारे में भी क्वेश्चन आता है samvidhan sabha के में। samvidhan sabha में जो लोग आए थे उनका डायरेक्ट इलेक्शन नहीं देखने को मिलेगा आपको, ठीक है। कि ऐसा नहीं कि आज के टाइम पर जो हम देख रहे हैं अभी जो लोकसभा के इलेक्शन चल रहे हैं इनकी तरह जो है डायरेक्ट इलेक्शन होके तब वो लोग चुन के आए हों, नहीं ऐसा नहीं है। इनडायरेक्ट जो है इलेक्शन हमें देखने को मिलता है, अप्रत्यक्ष इलेक्शन हमें देखने को मिलता है, जो कि हम आ, बात करें तो जैसे उपराष्ट्रपति के बारे में बात कर लें, राज्यसभा के बारे में बात कर लें, वहां भी हमें एकल संक्रमणीय जो संक्रमण मत देखने को मिलता है, समानुपातिक जो प्रतिनिधित्व वो भी ये सारी दोनों चीजें देखने को मिलता है। तो इसी विधि से जो हमारी samvidhan sabha है उसके इलेक्शन होते हैं, ठीक है। अब samvidhan sabha के बारे में कई बार ये पूछा जाता है कि क्या ये सिर्फ अगर इलेक्शन हुए थे तो क्या सिर्फ इलेक्टेड ही थी, पूरी तरह से निर्वाचित थी? तो आंसर है नहीं, ये पार्शियली जो है इलेक्टेड थी और पार्शियली नॉमिनेटेड थी, यानी कि कुछ जो सदस्य थे इसमें जो है हमें निर्वाचित देखने को मिलने वाले थे जो कि अप्रत्यक्ष चुनाव के द्वारा चुन के आए थे, कुछ जो सदस्य नामांकित भी यानी नॉमिनेटेड भी हमें कुछ सदस्य इसमें देखने को मिलने वाले थे, ठीक है। तो ध्यान रखेंगे ये निर्वाचित और नामांकित दोनों का मिक्सअप थी। इस बारे में अगर हम बात करेंगे तो देखो अब हमने यहाँ पर जो है प्रांत और रियासतों के हिसाब से तो सीटों का बंटवारा देख लिया, लेकिन जब हम सीटों के बंटवारे की बात करेंगे दलगत आधार पर उस टाइम के अकॉर्डिंगली, तो इन तीन सीटों में से कांग्रेस को 208 सीटें मिलती हैं, मुस्लिम लीग को 73 सीटें मिलती हैं और स्वतंत्र जो सीटें आती हैं वो 15 जो है इंडिपेंडेंट सीट वाले लोग हैं वो जीत के आते हैं। ठीक है, अब हम बात करेंगे, अब हम देखेंगे कि जो samvidhan sabha है ये बेसिकली अपना काम करती थी मीटिंग्स में। लोग इकट्ठे हुए, बैठकें हो रही हैं, बातचीत करनी है, संविधान बनाना है, तो टोटल मीटिंग्स को आप ध्यान रखना है। कई बार नंबर पूछ लिया जाता है कि samvidhan sabha की जो टोटल नंबर ऑफ मीटिंग्स होती हैं वो कितनी, तो कुल 11 बैठकें हुई थी samvidhan sabha की। ठीक है, अगर कुल पैसा खर्च के बारे में भी आपको जान लें तो कुल चौंसठ लाख रुपए उस टाइम पर इतना खर्चा आया था हमारे पूरे भारतीय संविधान को बनाने में। और ध्यान रखेंगे एक जो इंपॉर्टेंट हम बचपन से ही याद करते आ रहे हैं कि संविधान को बनाने में कितना टाइम लगा, तो दो वर्ष ग्यारह माह अठारह दिन। बस आपको इसको ध्यान रखना है, दो वर्ष ग्यारह माह अठारह दिन। हम बचपन से ही पढ़ते आ रहे हैं इस चीज को कि इतना टाइम लगा था हमारे पूरे भारतीय संविधान को बनने में। अब जैसा हमने देखा कुल ग्यारह बैठकें हुई थी, ठीक है, तो हम पहली बैठक भी देखेंगे, लास्ट बैठक भी देखेंगे। तो यहाँ पर लास्ट बैठक बताई गई है, लास्ट बैठक चौबीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को होती है। ठीक है, चलिए अब बाकी आगे के हमारे फैक्ट होते हैं उनको देख लेते हैं। तो samvidhan sabha की टोटल ग्यारह बैठकें, इनमें से हम पहली बैठक देखेंगे। देखो हर एक इंपॉर्टेंट मीटिंग है यहाँ पर जो बताई गई है उनमें से, क्योंकि पहली बैठक होती है तो वो तो इंपॉर्टेंट होती है, लेकिन आगे की भी बैठकों में हम देखेंगे, यानी कि जैसे तीसरी बैठक के जो ग्यारह सॉरी ग्यारह दिसंबर को जो बैठक होती है उस दिन हम देखेंगे तो ग्यारह दिसंबर की बैठक में आप देखेंगे कि उद्देश्य प्रस्ताव पारित होता है, तो वो इसलिए इंपॉर्टेंट हो जाती है, वहां से क्वेश्चन भर भर के मिलेंगे आपको हर एक स्टेट पीसीएस में। एनीवेज, पहली फर्स्ट बैठक को हम देख लेते हैं। samvidhan sabha की पहली बैठक की जो डेट है बहुत इंपॉर्टेंट है, नौ दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस। तो ये डेट आपको याद रख लेनी है, अपने जहन में बसा लेनी है, क्योंकि यहाँ से भर भर के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। samvidhan sabha की पहली बैठक आपको देखने को मिलेगी नौ दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस को। अब ध्यान रखना है आपको दो इंपॉर्टेंट जो थोड़े से डिफरेंस हैं। जिस दिन samvidhan sabha की पहली बैठक होती है उस दिन samvidhan sabha की जो अध्यक्षता कर रहे होते हैं सचिन, सच्चिदानंद सिन्हा जी अध्यक्षता कर रहे होते हैं। और ध्यान रखेंगे ये सिर्फ एक ही बैठक के लिए अध्यक्षता करते हैं और ये अस्थायी अध्यक्ष के रूप में उस टाइम पर चुने जाते हैं सच्चिदानंद सिन्हा जी। तो आपसे एग्जाम में अगर क्वेश्चन में पूछ ले कि samvidhan sabha के अस्थायी अध्यक्ष कौन थे या फिर पहली बैठक में अध्यक्षता किसके द्वारा करी गई थी, तो वो सच्चिदानंद सिन्हा जी हो जाएंगे। ठीक है, उसके बाद अगर हम बात करेंगे तो ध्यान रखेंगे पहली बैठक में कुल दो सौ ग्यारह सदस्यों ने जो है भाग लिया था। पहली बैठक तो हम देखते हैं नौ दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस को हो गई। अब हम आगे बैठक देखेंगे ग्यारह दिसंबर को। तो ध्यान रखेंगे कि पहली जो बैठक थी उसमें अस्थायी सदस्य थे सच्चिदानंद सिन्हा जी, लेकिन जो ग्यारह दिसंबर की बैठक होती है उसमें आ जाते हैं हमारे स्थायी अध्यक्ष samvidhan sabha के, और वो आ जाते हैं आरपी अध्यक्ष यानी कि आरपी साहब यानी कि राजेंद्र प्रसाद जी। तो ध्यान रखना है samvidhan sabha के अस्थायी अध्यक्ष सच्चिदानंद जी और स्थायी अध्यक्ष यानी कि परमानेंट जो, जो प्रिसाइड करने वाले बंदे होंगे वो होंगे राजेंद्र प्रसाद जी। तो ये फैक्ट है, आपको ध्यान रखना है। अब अध्यक्ष भी हमने देख लिया भाई samvidhan sabha के, तो उपाध्यक्ष को भी देख लेते हैं। तो उपाध्यक्ष हमें देखने को मिलते हैं एच सी मुखर्जी यानी कि हरीशचंद्र मुखर्जी जी। उसी बार तो हम देखेंगे कि जो बी एन राव जी हैं इनको संवैधानिक सलाहकार नियुक्त करा गया है ना। ठीक है, तो अगर देखो हम बात करें संवैधानिक सलाहकार बी एन राव जी के बारे में बात करें तो ऐसा बताया जाता है कि पूरी samvidhan sabha में जितने भी मेंबर होते हैं उनमें से अंबेडकर जी के अलावा एक सिर्फ बी एन राव जी ऐसे होते हैं जो कि अगर बौद्धिक स्तर पर।
सबसे पढ़े लिखे व्यक्ति पूरी samvidhan sabha में यही थे। एक तो अंबेडकर, उनकी भूमिका भी आपको पता है संविधान बनाने में, प्रारूप समिति की अध्यक्षता देखते हैं वो मिलती है उनमें, और बी एन राव जी जो कि संविधान के जो है हमें संवैधानिक सलाहकार देखने को मिलते हैं samvidhan sabha के, ठीक है। अगली जो दूसरी मीटिंग थी हमने ये देख ली, तो देखो पहली मीटिंग थी इसलिए 9 दिसंबर वाली मीटिंग इंपॉर्टेंट थी। 11 दिसंबर की हमारी मीटिंग इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि इस दिन जो राजेंद्र प्रसाद जी स्थायी अध्यक्ष के रूप में पदभार ग्रहण करते हैं। अगली बैठक के बारे में हम बात करेंगे तो वो 13 दिसंबर की बैठक है, 13 दिसंबर 1946 को, और बहुत इंपॉर्टेंट है, भर भर के यहाँ से क्वेश्चन आते हैं। क्वेश्चन पूछा जाता है कि उद्देश्य प्रस्ताव, उद्देश्य प्रस्ताव samvidhan sabha की किस बैठक को या फिर किस दिन इसको जो है आ, आ, पेश करा गया, तो ध्यान रखेंगे उद्देश्य प्रस्ताव को पेश करा गया था आपको 13 दिसंबर 1946 को, और ये पेश किसके द्वारा करा गया था, नेहरू जी के द्वारा, ठीक है। तो कौन सी बैठक में, 13 दिसंबर की बैठक में, किसके द्वारा, नेहरू जी के द्वारा, ठीक है। और उद्देश्य प्रस्ताव के बारे में हम बात करेंगे तो किस, क्या था उद्देश्य प्रस्ताव में बेसिकली, तो हम जानते हैं उद्देश्य प्रस्ताव क्या था। एक हमारा जो प्रस्तावना है, हमारे जो संविधान की प्रियम्बल है, उसका एक बैकग्राउंड देखने को मिलता है, यानी उसी का जो पहला रूप, प्राथमिक रूप देखने को मिलता है हमें। तो उसमें हमें क्या देखने को मिलेगा, संविधान का ढांचा और दर्शन, यानी कि पूरा जो संविधान है, हमारे प्रस्तावना में क्या है, पूरे संविधान की फिलोसॉफी है, पूरे संविधान की समरी है, ठीक है। पूरे सम, जैसे जो समरी सिनॉप्सिस हम यहाँ पढ़ रहे हैं वही समरी सिनॉप्सिस हमें उद्देश्य प्रस्ताव में वहां देखने को मिल रही थी, एग्जैक्टली वही चीजें आप कनेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो ये सारी चीजें हम यहाँ पर इनके संबंध में देख लेते हैं। अब samvidhan sabha में कुछ चेंजेस होते हैं 1947 के एक्ट के द्वारा, यहाँ पर देख सकते हैं आप। तो जैसा हमने देखा अभी हमने कल जो हिस्ट्रिकल बैकग्राउंड पढ़ा था वहां पर हमने अपने सारे एक्ट देखे थे, 1773 से लेके 1947 तक के सारे एक्ट हमने देखे थे। तो 1947 में अंत में जो एक्ट आता है वहां पर हम देखेंगे कि samvidhan sabha को पूरी तरह संप्रभु बना दिया जाता है। samvidhan sabha को संप्रभु बनाने का मतलब क्या है, सिंपल सा ध्यान से सुनेंगे तो संप्रभुता का मतलब होता है, अगर मान लीजिए एग्जांपल दूं तो अगर मैं संप्रभु हूं तो मेरा संप्रभु होने का सिंपल सा मतलब इतना है कि मैं अपने हर काम करने के लिए, अपने हित में सारे निर्णय लेने के लिए पूरी तरह से स्वतंत्र हूं, मेरे ऊपर कोई भी बाहरी किसी तरह का दबाव नहीं है। अगर इसी तरह राष्ट्र के स्तर पर या फिर देश के स्तर पर आप बात करेंगे, मान लीजिए अगर हमारा भारत संप्रभु है तो संप्रभुता का मतलब ये ना तो हम यूएसए के दबाव में हैं, ना हम चाइना के दबाव में हैं, हम किसी भी कंट्री के दबाव में नहीं हैं। हमें अपने जितनी भी राष्ट्रीय, अपने नेशनल इंटरेस्ट में हमें जितने भी सारे डिसीजंस लेने हैं उन सबको लेने के लिए हम अपने खुद ही जो है पूरी तरह से फ्री हैं, पूरी तरह से इंडिपेंडेंट, हम किसी का दबाव कोई बर्दाश्त नहीं करेंगे। ये मतलब होता है संप्रभुता का। तो यहाँ पर samvidhan sabha को संप्रभु ये बना दिया है कि भाई आपको अपने देश के लिए जैसा संविधान बनाना है आप कंप्लीटली बनाइए, आप पूरी तरह से इंडिपेंडेंट हैं, ठीक है। उसके बाद 1947 के एक्ट के द्वारा ही samvidhan sabha है वो विधायिका भी बनी, ठीक है। विधायिका बनने का मतलब ये है यानी कि स्वतंत्र भारत की पहली संसद बनी। तो देखो भाई मैं आपको बता दूं, जैसे हमारा samvidhan sabha का गठन होता है तो samvidhan sabha का प्राथमिक कार्य था भारत का संविधान बनाना। लेकिन अब जब संविधान हमारा देश आजाद हो गया तो तुरंत तो ऐसा है नहीं कि सरकार बन गई हो, इंटरिम गवर्नमेंट चलती है, यानी कि अंतरिम गवर्नमेंट चलती है, और जब तक नई सरकार का चुनाव नहीं हुआ, नई सरकार का गठन नहीं हुआ, तब तक हमारी जो samvidhan sabha थी इसी ने दो फंक्शन प्ले करे थे, दो अपनी भूमिकाएं निभाई थी। पहली भूमिका प्राथमिक थी, यानी कि संविधान का निर्माण करना, प्लस जो दूसरी भूमिका थी कि इसको एज अ पार्लियामेंट या फिर एक विधायिका के तौर पर भी काम करना था। तो ध्यान रखेंगे इस टाइम पर इसकी दोनों जो भूमिका हो जाती थी अलग अलग हो जाती थी। जैसे यहाँ पर मेंशन है, आप देखेंगे बतौर विधायिका, यानी कि जब एक संसद की तरह जिस टाइम पर एक बैठकें होती थी samvidhan sabha की, तो उस टाइम पर इसकी बैठकों की अध्यक्षता कौन करता था? जीवी मावलंकर साहब, ये याद रखना है आपको। और जब दूसरा इसका जो फंक्शन हमें देखने को, जो कि प्राइमरी फंक्शन था, उसके बारे में हम बात करेंगे तो जब हम देख चुके हैं ऑलरेडी कि जब samvidhan sabha संविधान बनाने का काम करती थी तो ये उस टाइम पर इसकी अध्यक्षता कौन करते थे? जैसा हम जानते हैं सही अध्यक्ष कौन होते हैं? राजेंद्र प्रसाद जी। तो जीवी मावलंकर जी अध्यक्षता कब कर रहे थे, राजेंद्र प्रसाद जी कब अध्यक्षता कर रहे थे? दोनों चीजों में आपको डिफरेंस पता होना चाहिए, सारी चीजें आपको ये याद होनी चाहिए, डिफरेंस आपको पता होना चाहिए, कंफ्यूजन का कोई स्कोप नहीं होना चाहिए, ठीक है। चलिए देखो यहाँ पर हमने देखा था कि 389 सीटें होने वाली थी। लेटर ऑन हम देखते हैं यहाँ पर कि हम जैसा बाद में हम देखते हैं 3 जून की योजना, जैसे डिग्री प्लान या फिर बाल्कन प्लान भी बोलते हैं, जब हम बाद में परेशान हो जाते हैं कि भाई नहीं अब तो ये जिन्ना ने वो हालत कर दी है कि अब तो हमें देश का विभाजन करना ही होगा। जैसे विभाजन होता है पाकिस्तान और भारत का अलग अलग, तो स्टार्टिंग में हमने देखा था कि जो तीन सौ नवासी सीटें रखी गई थी, ये तीन सौ नवासी सीटें रखी गई थी, पाकिस्तान भी इसमें इंक्लूडेड था क्योंकि तब तो पाकिस्तान की अवधारणा को हमने एक्सेप्ट करा नहीं था, तो तब तो ये दोनों के साथ मिक्सअप चल रहा था मामला। लेकिन जब पाकिस्तान अलग हो जाता है भारत से तो फिर से जो है रिस्ट्रक्चरिंग होती है हमारी जो samvidhan sabha की सीटों की। तो जब पाकिस्तान के अलग हो जाने के बाद हम सीटों को देखेंगे तो पाकिस्तान के अलग होने के बाद हम यहाँ पर सीटें देख लेते हैं। उस टाइम पर फिर सीटें हमारी जो सभा जब मुस्लिम लीग अलग हो जाती है हमारी कांग्रेस से, तो तब देखेंगे तो 299, यानी जब पाकिस्तान चला जाता है तो फिर टोटल सीटें बढ़ती हैं samvidhan sabha की 299, ठीक है। और इन 299 में से दो सौ उनतीस सीटों का चुनाव होना था प्रांतों से, 70 सीटें आनी थी रियासतों से, यानी कि जो देसी राजा हुआ करते थे हमारे वो, ठीक है। तो देखेंगे ज्यादातर जो रियासतें थी हमने शामिल करनी थी, 3 रियासतें हमारी जो बची हुई थी, कौन कौन सी? जम्मू कश्मीर जिसको हमने विलयपत्री द्वारा शामिल कर लिया, हैदराबाद की हम बात करेंगे तो हमने वहां पर ऑपरेशन चलाया था, जो जो हम बात करेंगे ऑपरेशन हमने चलाया था, ऑपरेशन पोलो के नाम से हैदराबाद को हमने अडॉप्ट करा था, अपने साथ में मिलाया था। जूनागढ़ के बारे में बात करेंगे तो वहां भी हमने जनमत संग्रह के द्वारा इसको मिला लिया था, ठीक है। तो इस तरह से इन तीनों रियासतों को हमने लेटर ऑन ले लिया था। यहाँ पर उसके बाद हम बात करेंगे, यहाँ पर इनका देख लिया हमने, वोटिंग देख ली, इतना काफी है इनके बारे में जानने के लिए सारी चीजें, और सारे एक एक पॉइंट जो है लक्ष्मीकांत को आपने मिल जाएगा, वहीं से एक एक शब्द एक एक अक्षर को उनमें से उठाया गया है। आगे हम कुछ जो डेट है इंपॉर्टेंट उनमें से देखेंगे, क्योंकि भाई डेट से कोई ना क्वेश्चन अच्छे खासे पूछे जाते हैं यूपीएससी में। तो ये कौन से सही सुमेलित हैं, ठीक है, ये पूछ लेगा, चारों ऑप्शन नीचे देखेगा, कह देगा कितने युग्म सही सुमेलित हैं, केवल एक, केवल दो, और या फिर दो, केवल तीन युग्म सही, केवल चार युग्म सही, ऐसे पूछ लेगा। स्टेट में क्या करवाता है डेटों से, या तो एग्जैक्टली चार ऑप्शन में से आपको एक डेट दे देगा, या फिर यहाँ पर भी तीन चार ऑप्शन दे देगा, यहाँ पर भी तीन चार ऑप्शन, अब आपसे मिलान करा लेगा कि चलो मिलान करो। तो जो डेट है आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, हर एक डेट को आपको ध्यान से देना है, ध्यान से पढ़ना है। तो ध्यान रखेंगे छब्बीस नवंबर उनचास को हमारा संविधान अडॉप्ट करा गया था। देखिए यहाँ पर थोड़ा सा पेच है, थोड़ा सा कॉन्सेप्ट है, आपको वो समझना है कि 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को हमारे संविधान को जो है अडॉप्ट कर लिया गया था, यानी कि अंगीकृत कर लिया गया था, स्वीकार कर लिया गया था। अब आप तो ये कहेंगे फिर हम जो है अपना रिपब्लिक डे हम छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को क्यों मनाते हैं? तो देखिए उसका रीजन ये है कि 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को हमने संविधान को अपनाया था, लेकिन पार्शियली अपनाया था उस टाइम पर, पूरी तरह से हमने अपने संविधान को अडॉप्ट करा था, ध्यान रखेंगे पूरी तरह से अडॉप्ट करा था हमने 26 जनवरी 1950 को लागू। अब एक इंपॉर्टेंट चीज ये है कि भाई हमारा संविधान पूरा बन के तो उसी टाइम पे तैयार हो गया था, हमने पूरा तभी क्यों नहीं अडॉप्ट करा था? तो इसके पीछे एक ऐतिहासिक जो दृष्टिकोण है। उस हिस्ट्रिकल अप्रोच को मैं आपको बताऊं तो बेसिकली हम पहुंच जाते हैं, आप अपने आप को बैक रिवर्स करके टाइम मशीन को ले जाके वापस आप नाइनटीन थर्टीज़ में पहुंच जाइए। और नाइनटीन थर्टीज़ में आप देखते हैं नाइनटीन थर्टीज़ में जो है कांग्रेस का लाहौर अधिवेशन होता है और उस लाहौर अधिवेशन में 26 जनवरी 1930 को ही पूर्ण स्वराज दिवस मनाया जाता है कांग्रेस के द्वारा, यानी कि पूर्ण स्वराज की मांग करी जाती है और अपना पूर्ण स्वराज दिवस ये लोग सब सेलिब्रेट करते हैं। आप जानते हैं रावी नदी के तट पर इन लोगों के द्वारा जो झंडा फहराया वगैरह ये सारे कार्यक्रम करे गए थे, ठीक है। तो अब इस देश को, क्योंकि अपने जो हमारा जो स्वतंत्रता आंदोलन था, देश को स्वतंत्र कराने में हमारे इस आंदोलन की अहम भूमिका रही थी और इस दिन की भी अहम भूमिका रही थी, इसलिए इस दिन को सेलिब्रेट करने के लिए या फिर इसकी महत्वता को प्रदर्शित करने के लिए संकेत के रूप में हमने दो महीने वेट करा था, यानी कि 26 नवंबर से लेके 26 जनवरी तक दो दिन, दो महीने हमने वेट करा था और 26 जनवरी 1950 के दिन को फाइनली हमने यहाँ पर पूरी तरह से अपने संविधान को अडॉप्ट करा था। अन्य कुछ अगर डेट्स के बारे में बात करेंगे तो यहाँ पर राष्ट्रमंडल की सदस्यता के बारे में बात करेंगे। मई उन्नीस सौ उनचास में जो है ये राष्ट्रमंडल की सदस्यता जो है, देखिए यहाँ से ये जो डेट्स है ना, क्रोनोलॉजी से भी क्वेश्चन आ सकता है कि टाइम पीरियड के हिसाब से सबसे पहले हमने कौन सा काम करा, उन ऑप्शंस को सजाइए, या फिर क्रॉस क्वेश्चन भी आ सकता है, यानी कि सही सुमेलन करिए इनका, ये भी आ सकता है, गलत कौन सा इनमें से ये भी आ सकता है। तो डेट है आपको एग्जैक्टली। अब देखिए यहाँ राष्ट्रमंडल की सदस्यता क्या है। कॉमनवेल्थ कंट्रीज की हम बात करें तो आपको पता ही है जो ब्रिटेन है, स्टार्टिंग से इनकी ये राय था कि भाई औपनिवेशिक इन्होंने बहुत सारे देशों को अपना गुलाम बना रखा था, वो साम्राज्यवादी अपनी विचारधारा के थे। तो सारे देश जो इनसे आजाद हुए थे उनका एक बेसिकली ग्रुप होता था कॉमनवेल्थ। हालांकि भारत के पास ऐसी कोई बाध्यता नहीं थी कि आपको आजाद होने के बाद भी आपको कॉमनवेल्थ का जो मेंबर है बनना है कि नहीं बनना। कई बार ये स्टेटमेंट में पूछ ली जाती है ये बात। हमारे पास स्वतंत्र है हम कि कॉमनवेल्थ के हम मेंबर बने या कॉमनवेल्थ के मेंबर ना बने, उस टाइम पर हमारे नेताओं ने इसका मेंबर सही बनना। तो राष्ट्रमंडल की सदस्यता हमारे भारतीयों के द्वारा मई उन्नीस सौ उनचास में ली गई। उसके बाद हमारा जो राष्ट्रीय ध्वज तिरंगा है 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को हमने इसको अडॉप्ट करा। डेट आती है, बार बार एग्जाम में पूछा जाता है कि किस दिन को हमने इसको अडॉप्ट करा। उसके बाद हम बात करेंगे तो राष्ट्रगान और राष्ट्रगीत यानी कि हमारा जनगणमन और वंदे मातरम, इससे भी अच्छी खासी हमारी डेट पूछी जाती है। तो इसको अडॉप्ट करा गया था हमारे द्वारा 24 जनवरी 1950 को, ठीक है। पूछा जाता है यूपीपीसीएस में भी आ चुका है ये क्वेश्चन, बीपीएससी में भी आ चुका है ये क्वेश्चन, यूपीएससी में भी शायद आ चुका है ये मिलान के क्रम में, नहीं तो मॉक टेस्ट में तो आपको भर भर के मिलता है। संविधान दिवस के बारे में आप बात करेंगे तो 26 नवंबर, क्यों 26 नवंबर को ही हमने यहाँ पर अडॉप्ट कर रहे थे, तो 26 नवंबर 2015 से हम संविधान दिवस को यानी मनाने लगे, सेलिब्रेट करने लगे। क्यों? क्योंकि अंबेडकर साहब की जो है हमें यहाँ पर जयंती देखने को मिलती थी उस, उस टाइम पर, शायद I think 125वीं जयंती थी, और तब से जो है हम इसको सेलिब्रेट करते आ रहे हैं, ठीक है, 2015 से। ये भी आपको पता होना चाहिए। अब देखो इंपॉर्टेंट डेट तो आपको पता होगी, सारी इंपॉर्टेंट डेट आपको याद रखनी, ध्यान रखना। ये जो शॉर्ट नोट्स है ना, इनका चाहे तो आप स्क्रीनशॉट लेना, नहीं तो मैं जो टेलीग्राम लिंक है, जो ग्रुप होगा उस ग्रुप में इसको जो पीडीएफ होगा आधे पेज में हमने सारे चैप्टर को कर लिया, तो वहां पर जिसको मैं आपको पेस्ट कर दूंगा, आपको शेयर कर दूंगा। बार बार रिवीजन इसका कर लेना, इतनी मोटी बल्कि बुक को आपको रिवाइज करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, ट्रस्ट मी।
अब हम बात करते हैं samvidhan sabha की समितियों के बारे में। क्वेश्चन यहाँ से भर भर के आते हैं, अच्छे तरीके से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो हम बात करते हैं हमारा, जैसे हम बात करते हैं ना आज की पार्लियामेंट भी हमारी वो जो पार्लियामेंट्री कमिटीज के बारे में आप बात करते हैं, संसदीय समितियों के बारे में बात करते हैं, जैसे काम करते थे, तो उसी प्रकार से हमारी जो samvidhan sabha है, हमारी samvidhan sabha भी वहां पर विभिन्न समितियों के रूप में उसका काम दिए गए थे। अब ये जो जितनी भी समितियां होती हैं, इन समितियों की अध्यक्षता अलग अलग लोग कर रहे थे। तो ये बेसिकली क्वेश्चन हमारे यहीं से पूछे जाते हैं कि कौन सी समिति की अध्यक्षता कौन कर रहा था, मिलान करवा लेगा, डायरेक्टली पूछ लेगा, सही सुमेलन पूछ लेगा, कैसे भी पूछ सकता है। देखते हैं, ठीक है। तो देखो नेहरू जी के द्वारा अध्यक्षता करी जा रही थी यहाँ पर संघ शक्ति और संघीय संविधान संबंधी जो हमारे जो संघ के संविधान यानी कि सेंट्रल हमारा जो संघ संविधान है और संघ की शक्ति से संबंधित जो हमारी समिति होती है उसकी अध्यक्षता नेहरू जी के द्वारा यहाँ पर हमें देखने को मिल जाती है। उसके बाद हम प्रांतीय संविधान की बात करेंगे तो प्रांतीय संविधान की जो समिति होती है उसकी अध्यक्षता में पटेल साहब देखने को मिलते हैं। फंडामेंटल राइट यानी कि मूल अधिकारों संबंधी समिति होती है उसकी अध्यक्षता में पटेल साहब देखने को मिल जाते हैं। और अल्पसंख्यक मामलों की जो समिति होती है उसकी अध्यक्षता भी हमें पटेल साहब देखें। तो पटेल साहब के द्वारा इन तीनों की अध्यक्षता करी जा रही थी, ठीक है। अब ध्यान रखना है, मूल अधिकारों संबंधी जो मुख्य समिति थी इसकी अध्यक्षता पटेल साहब जरूर कर रहे थे, लेकिन जो मूल अधिकारों संबंधी एक उपसमिति भी हमें देखने को मिलती है, तो मूल अधिकारों की जो उपसमिति थी उसकी अध्यक्षता कर रहे थे जे बी कृपलानी जी। बहुत ज्यादा पूछा जाता है, बार बार ये क्वेश्चन पूछा जाता है। तो फंडामेंटल राइट और अल्पसंख्यक मामलों की जो उपसमिति है इनको आप ध्यान से देख लेंगे। उसी तरह से अल्पसंख्यक मामलों की जो उपसमिति थी इनकी सदस्य, इसके जो अध्यक्षता है एच सी मुखर्जी यानी कि हरीशचंद्र मुखर्जी के द्वारा करी जा रही थी। तो तीनों की जो कौन कर रहे थे, पटेल साहब कर रहे थे, लेकिन फंडामेंटल राइट और माइनॉरिटी अफेयर्स वाली जो हमारी जो सब कमिटीज होती हैं उनकी अध्यक्षता ये दोनों कर रहे थे, ठीक है। उसके बाद the most important प्रारूप समिति, तो हम जानते हैं डॉक्टर बी आर अंबेडकर साहब, बाबा साहेब हमारे इसके प्रारूप समिति की अध्यक्षता कर रहे थे। प्रक्रिया और नियम संचालन जो हमारी समिति होती है राजेंद्र प्रसाद जी यानी कि जो भारत के पहले राष्ट्रपति भी हुए, इनके द्वारा इसका जो है अध्यक्षता में देखने को, समितियों की अध्यक्षता देखने को मिल जाती है। उसके बाद हम बात करेंगे राज्यों से समझौता। तो ध्यान रखना है यहीं से क्वेश्चन सबसे ज्यादा हमारा गलत होता है। अब हम जानते हैं, हम ज्यादातर हम लोग ये जानते हैं कि जब हमारा देश आजाद हुआ तो राज्यों का एकीकरण करने में यानी कि राज्यों को हमारी जो पूरे भारत देश में मिलाने में उस टाइम पर, तो उस टाइम पर हमारे जो लौह पुरुष सरदार वल्लभ भाई पटेल जी हैं उनका योगदान बहुत ज्यादा रहा था, यानी उनके द्वारा ही बहुत ज्यादा भूमिका इस मामले में निभाई गई थी। तो कॉमन सेंस हम क्या अटैच कर लेते हैं कि राज्यों से समझौता करने के मामले की जो समिति होगी तो पटेल साहब होंगे इसके अध्यक्ष। लेकिन ध्यान रखना है प्यारे मित्रों, यहाँ से क्वेश्चन गलत होने की संभावना सबसे ज्यादा रहती है, क्योंकि राज्यों से समझौता करने वाली जो समिति थी उसकी अध्यक्षता कौन कर रहे थे, नेहरू साहब। हाँ, राज्यों के संविधान जो प्रांतीय संविधान की जो समिति होती है वो पटेल साहब उसकी अध्यक्षता कर रहे थे, ध्यान रखना है, दोनों में डिफरेंस ध्यान रखना है। samvidhan sabha की जो कार्य समिति होती है इसकी अध्यक्षता कौन कर रहे थे, जीवी मावलंकर साहब। ये वही जीवी मावलंकर साहब हैं जब samvidhan sabha एक विधायिका की तरह पर काम कर रही होती थी तो तब samvidhan sabha की अध्यक्षता करते थे मावलंकर साहब, इसलिए samvidhan sabha की जो कार्य समिति होती थी तो उसकी अध्यक्षता कौन, जीवी मावलंकर साहब करते हैं। उसके बाद कार्य के बारे में आप बात करेंगे तो के एम मुंशी साहब के द्वारा हमें इसकी अध्यक्षता देखने को मिलेगी। राष्ट्र ध्वज जो समिति है बहुत इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन आते हैं, राजेंद्र प्रसाद जी के द्वारा इसकी अध्यक्षता हमें यहाँ पर देखने को मिलेगी। सदन समिति, यानी कि जब अब हम इस टाइम पर देखेंगे सदन समिति, जैसे सदन के बारे में बात करें तो हाउसेस बोलते हैं हम, यानी कि जैसे हमारा संसद है तो उसके दो सदन हैं, उच्च सदन निम्न सदन, यानी कि राज्यसभा और लोकसभा। तो इस सदन से संबंधित जो समिति होती है उसकी अध्यक्षता कौन कर रहे होते हैं, बी पट्टाभी सीतारमैया जी, ये पूरा नाम था इनका। और जो राष्ट्रध्वज, तो ये तो हमने ऑलरेडी देख लिया, ये रिपीटेड मोड पे आ गया है। अब द मोस्ट इंपॉर्टेंट हमने देख लिया कि जो प्रारूप समिति थी इसकी अध्यक्षता तो बी आर अंबेडकर साहब कर रहे होते हैं, लेकिन इसमें सात सदस्य शामिल हो रहे होते हैं। तो सदस्यों से क्वेश्चन आते हैं, कौन सा शामिल था, कौन सा शामिल नहीं था, है ना। पाँच छः सात ऑप्शन आपको दे दिए जाएंगे, अब एक दो चार पाँच छः सात ऐसे ढूंढ ढूंढ के बनाते जाइए। तो एक एक सदस्य के बारे में भी आपको पता होना चाहिए। तो हम जानते हैं बाबा साहेब अंबेडकर जी जो हैं वो तो उसकी अध्यक्षता कर रहे थे। हमारी जो प्रारूप समिति होती है, एन गोपाल स्वामी आयंगर ये इसके पहले अध्यक्ष होते हैं। दूसरे अल्लादी कृष्ण स्वामी अय्यर जी साउथ के बंदे थे, इसलिए ऐसा नाम है। तीसरे के एम मुंशी साहब, चौथे सैयद मोहम्मद सादुल्ला, चौथे एन माधव जी और अंतिम, सॉरी ये बेसिकली छठे होने वाले थे। और लास्ट में अंतिम में हम देखेंगे तो टी टी कृष्णमाचार्य जी ये अंतिम बंदे होते हैं हमारी ये जो समिति होती है इसके, ठीक है। तो यहाँ पर हम देख लेंगे इनके बारे में। तो ये बेसिकली सारे जो मेंबर हो गए हमारी samvidhan sabha की जो प्रारूप समिति होती थी उसके मेंबर भी, अध्यक्ष भी देख लिए, सदस्य भी देख लिए। अंत में कुछ जो डेट है हमारी ये बची हुई है, यहाँ पर हम देखेंगे तो पहली बार हमारा संविधान पढ़ा कब गया था। अडॉप्ट को तो हम जानते हैं छब्बीस नवंबर को कर लिया था हमने, लेकिन अगर हम पढ़ने की बात करेंगे तो पहली बार संविधान कब पढ़ा गया था, चार नवंबर उन्नीस सौ अड़तालीस को ये जो है पहली बार हमारा संविधान है इसको रीड करा गया था। उसी तरह से हम जानते हैं छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास को हमने इस दिन को अपने संविधान है उसको स्वीकार अंगीकृत करा था। तो उस दिन हमारे जो संविधान है उसका स्टेटस क्या था, वो स्टेटस क्या था उस दिन, तो हम ध्यान रखेंगे तीन सौ पचानवे पूरे आर्टिकल थे उस टाइम पे, ठीक है। हालांकि अब ए बी सी डी करके ऐसे कुछ चार सौ के समथिंग कुछ चार सौ कुछ पहुंच गए हैं ऐसे, लेकिन मूल जो अनुच्छेद है वो तीन सौ पचानवे में देखने को मिल जाएंगे। तो उसी दिन आठ अनुसूची हमें देखने को मिलती थी हमारे भारतीय संविधान में, यानी कि मूल संविधान में कितनी अनुसूचियां थी, आठ, और आज के टाइम पे कितनी अनुसूचियां हैं, टोटल अनुसूची शेड्यूल्स हैं बारह। अब ये चार शेड्यूल कौन कौन सी और कब बढ़ी अभी बता देता हूं। नौवीं अनुसूची है, इसको पहले संविधान संशोधन के द्वारा उन्नीस सौ इक्यावन में ही जोड़ा गया, और इसमें आपको क्या मिला देखने को मिलेगा, तो इसमें भूमि सुधार संबंधी जो कानून थे वो उनके वो उसमें ऐड करे गए ये अनुसूची में, यानी कि ये अनुसूची इसमें वो वा, वाली चीजें ऐड करी गई। पहली अनुसूची ये जो नौवीं अनुसूची होती है लैंड रिफॉर्म वाले, तो यहाँ पर ये चीज ऐड करी गई कि जिन भी अधिनियमों को नौवीं अनुसूची में ऐड कर दिया जाएगा उनका जो है जुडिशियल रिव्यू नहीं होगा, न्यायिक समीक्षा नहीं होगी। लेटर हम सुप्रीम कोर्ट के द्वारा ये बोलेंगे, सुप्रीम कोर्ट ने ये बोल दिया कि नहीं भाई ऐसा नहीं है, चौबीस अप्रैल उन्नीस सौ तिहत्तर के बाद जितने भी अधिनियम इसमें आप ऐड करेंगे उनका हम रिव्यू कर सकते हैं, ठीक है। तो ये थी हमारी नौवीं अनुसूची। दसवीं अनुसूची के बारे में आप बात करेंगे तो बावनवें संविधान संशोधन के द्वारा उन्नीस सौ पिचासी में दल बदल कानून, जिसे एंटी डिफेक्शन लॉ भी बोलते हैं, उसको शामिल करा, यानी कि जो सदन के सदस्य हैं उनको निर्हर करने में, उनको डिस्क्वालीफाई करने में आया गया आया राम गया राम की राजनीति के मान लीजिए कभी कोई सदस्य किसी पार्टी में घुसेगा, कभी कोई किसी पार्टी में घुसेगा, तो एक पॉलिटिकल स्टेबिलिटी लाने के लिए, गवर्नमेंट में एक स्टेबिलिटी लाने के लिए ये जो हमारा एंटी डिफेक्शन लॉ है इसको लाया गया उन्नीस सौ पिचासी में बावनवें संविधान संशोधन के द्वारा दसवीं अनुसूची को हमने भारतीय संविधान में ऐड करा।
ग्यारहवीं अनुसूची के बारे में बात करेंगे तो हम जानते हैं तिहत्तरवें संविधान संशोधन के द्वारा जो हमारे लोकल गवर्नेंस यानी कि पीआरआई, पंचायती राज इंस्टीट्यूशन यानी पंचायत ग्राम सभा, ठीक है, इन सारी चीजों को हम देख रहे थे, जिला पंचायत, ब्लॉक पंचायत, त्रिस्तरीय जो बलवंत राय मेहता समिति की सिफारिश पर हमें देखने को मिल जाती है। बारहवीं अनुसूची में आप अगर देखेंगे तो चौहत्तरवें संविधान संशोधन के द्वारा हमारे जो शहरी स्थानीय निकाय थे, नगर पालिका, नगर निगम वगैरह, हमने इनको अडॉप्ट करा था। तो चार अनुसूचियां एक्स्ट्रा कहाँ से आई मैंने आपको वो बता दिया। लगे हाथ आप ये भी जान लीजिए कि टोटल हमारा जो भारतीय संविधान है टोटल बाईस भागों में बटा हुआ है अभी प्रेजेंट में, ठीक है। चलिए अब देखिए अंतिम एक चीज बची हुई है, आप जब भी पॉलिटी पढ़ें, चाहे आप जब भी हिस्ट्री पढ़ें, आप कोई भी टॉपिक पढ़ें और आपको वहां पर उस टॉपिक से रिलेटेड कुछ स्टेटमेंट मिल जाते हैं, तो ध्यान रखिए वो स्टेटमेंट आपके यूपीएससी और पीसीएस के एग्जाम्स के में पूछने का बहुत ज़्यादा चलन है, इसलिए वो स्टेटमेंट आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। लाइक अगर आप अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बारे में बात करें तो वहां पर जो स्टेटमेंट है, किसने इस क्रांति के बारे में क्या बोला, क्वेश्चन आते हैं भर भर के। डीपीएसपी के बारे में किसने क्या बोला, क्वेश्चन आते हैं भर भर के। फंडामेंटल राइट के बारे में किसने क्या बोला, आते हैं क्वेश्चन भर भर के। इसी महत्वता को समझते हुए मैंने यहाँ पर दो जो स्टेटमेंट है इनको शामिल करा है। और samvidhan sabha के बारे में जो पहला स्टेटमेंट बोला गया था लॉर्ड विस्काउंट के द्वारा बोला गया था। इन्होंने कहा था कि बेसिकली जो samvidhan sabha है ये हिंदुओं का एक निकाय बोला था इसने samvidhan sabha को। देखो उस टाइम के हिसाब से बेसिकली होनी भी चाहिए थी, क्योंकि ज्यादातर जो मुस्लिम थे, हालांकि ऐसी बात नहीं भारत में मुस्लिम थे काफी, लेकिन इन्होंने ये आरोप लगाया था क्योंकि बाहर का बंदा है कुछ भी बोलेगा तो इसको सीरियस नहीं लेने का, ठीक है। तो इसने ये आलोचना लगाई थी, इसने ये आलोचना करी थी, आक्षेप लगाया था samvidhan sabha के ऊपर कि बेसिकली हिंदुओं का निकाय है samvidhan sabha, ठीक है। अगला जो स्टेटमेंट बोला गया था samvidhan sabha के बारे में, जो चर्चिल के द्वारा बोला गया था, चर्चिल ने ये बात बोली थी कि केवल जो samvidhan sabha है वो एक बड़े समुदाय का प्रतिनिधित्व करती है, यानी कि धार्मिक आधार पर सेम उसकी तरह विस्काउंट की तरह। इनका भी आरोप यही था कि जो बहुमत समाज समाज है, यानी कि जो हिंदू है, एक जो मेजोरिटी वाला समाज है, सिर्फ उसी का प्रतिनिधित्व इसमें देखने को मिलेगा samvidhan sabha में। तो इस तरह से प्यारे मित्रों आपने देखा बस आधे घंटे की वीडियो और आधे पेज के में आपने एक लक्ष्मीकांत का एक चैप्टर निपटा लिया। आप अगर इनको पढ़ेंगे तो आप इसकी इंपॉर्टेंस को समझ जाएंगे। यूं ही नहीं टॉपर्स के द्वारा इसको रिकमेंड कराया था। आप टॉपर्स की बात छोड़ दीजिए, मेरे साथ या फिर मेरे ग्रुप में जो लोग मेंस दे रहे हैं या फिर जो जब इंटरव्यू वगैरह जो चल रहे हैं, मतलब मैं बताऊं तो हो सकता है आप लोग ये सोचें कि पता नहीं क्यों मैं इतना प्रमोट कर रहा हूँ, but it is the reality. जो लोग इंटरव्यू दे रहे हैं, जो लोग मेन्स लिख रहे हैं बार बार, वो भी हम लोग इन्हीं में से पढ़ते हैं, ठीक है। तो बार बार सारी चीजें सब लोग इन्हीं से पढ़ते हैं, इनकी इंपॉर्टेंस बहुत नेक्स्ट लेवल है, क्योंकि लक्ष्मीकांत को आप स्किप नहीं कर सकते अगर आपको पॉलिटी पढ़ना है तो। तो आप कोई भी एग्जाम दें, रैपिड रिवीजन के लिए बहुत हेल्प करेंगे ये, बल्कि आपके ऊपर अनाश अनावश्यक बहुत प्रेशर नहीं बनेगा कि भाई सात सौ आठ सौ पेज की लक्ष्मीकांत मेरे को पढ़नी है, एक दो बार पढ़ लिया that's it, नहीं भी पढ़ा तो ओके, सारी चीजें आपको यहाँ मिलने वाली हैं, एक एक चीज लक्ष्मीकांत की है इसमें मिलेगी आपको, ठीक है। तो इस तरह से हमने आज दूसरा चैप्टर करा, कल आपको तीसरा चैप्टर मिल जाएगा। हर रोज हम कोशिश करेंगे एक चैप्टर, ऑल्दो जो बड़े चैप्टर है वो नहीं आ पाएंगे, लाइक जैसे फंडामेंटल राइट होगा तो वो एक दिन में कैसे आ जाएगा, बड़ा चैप्टर है, ठीक है। तो बेसिकली जो हमारे छोटे छोटे चैप्टर होंगे, एक चैप्टर को हम डेली निपटाएंगे और इस तरह से पहले हम पॉलिटी को कंप्लीट करेंगे, उसके बाद हमारा इकोनॉमी का कंटेंट भी आपका तैयार है, इकोनॉमी को भी हम पढ़ेंगे। बहुत लोगों का डर होता है ना इकोनॉमी में, देखते हैं उस डर को भी देखेंगे, बहुत मजे से पढ़ेंगे इकोनॉमी को तो, क्योंकि नया कंटेंट बन रहा है और ये जितना भी कंटेंट है किसी का कोई कॉपीराइट नहीं है इस पर, किसी का कोई भी कैसा भी किसी तरह का कोई क्रेडिट नहीं है, जो सब कुछ है मैंने खुद बनाया अपनी मेहनत से, ठीक है। तो इसलिए मैं ओपनली इस चीज़ को यहाँ पर आपके लिए ला रहा हूँ, तो आप भी इसका फायदा उठाएं, जरूर फायदा उठाएं। मुझे बताया आप एक दो लेक्चर इसका कर लेंगे तो आप इसको बहुत एंजॉय करने वाले हैं, बहुत आपको इससे हेल्पफुल होने वाला है आपके।
तो आज के बस इसमें वीडियो में इतना ही, अगले में आपसे मुलाकात होगी। आप रिवीजन भी करते रहिए, साथ में ब्रशअप भी करते रहिए चीज़ों को, और साथ ही साथ टेस्ट आपके चल ही रहे हैं GSHUMOUR पर, आप वहाँ टेस्ट मैं खुद करा रहा हूँ, है ना, और अभी सारी चीज़ों को मैं खुद ही संभाल रहा हूँ। तो आप आके आइए, आनंद उठाइए, फ़ायदा करिए और अपना मज़े लीजिए, आराम से प्रैक्टिस भी करिए, पढ़ाई भी करिए, ठीक है। तो दोनों चीज़ों में और इस, इस तरह से आगे बहुत सारी जो चीज़ें, बहुत सारे इनिशिएटिव अभी आपको GSHUMOUR पर मिलेंगे धीरे धीरे, बस थोड़ा धैर्य बनाए रखें, साथ बनाए रखें। अंत में यही रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, सब्सक्राइब जरूर कर जाना प्लीज़, आपका कुछ नहीं बिगड़ रहा। फ्री ऑफ कॉस्ट जो पेड चीज़ें मार्केट में पेड बिकती हैं ये सारी चीज़ें, बट क्योंकि अभी हम इनिशियल फेज में, तो आप जो पहला स्टार्टिंग में साथ वाले वाले बंदे हैं, तो ये आप एक तरीके से गिफ्ट के तौर पर समझ लीजिए, सो that ये जो फ्री ऑफ कॉस्ट है तो आप इसका ज़रूर फायदा उठाएं, बस उसके बदले थोड़ा सा सपोर्ट अपना ज़रूर दिखाएं, आपका भी नैतिक उत्तरदायित्व तो कुछ ना कुछ तो बनता ही है, है ना। तो चलो अगले वीडियो में मिलेंगे, आज के लिए इतना ही काफ़ी है, धन्यवाद।